G20 की बैठक को लेकर दिल्ली में तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी है। बैठक को लेकर दो दिनों तक delhi police ने full dress रिहर्सल किया है। दुनिया भर की सुरक्षा एजेंसियों ने दिल्ली में डेरा डाल रखा है। मोदी सरकार बैठक के जरिए भारत की ताकत का प्रदर्शन करने की कोशिश कर रही है, तो रूस और चीन की ओर से आ रहे विरोध के सुर ने मुश्किलें बढ़ा दी है। तो कैसे जी ट्वेंटी में मुश्किल में दिख रहा है भारत, देखिए ये रिपोर्ट। जी ट्वेंटी की बैठक में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन हिस्सा नहीं लेंगे। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग भी नहीं आ रही हैं। कुछ और राष्ट्र अध्यक्ष भी बैठक से किनारा कर सकते हैं। ये पहला मौका है जब चीन के राष्ट्रपति जी ट्वेंटी की बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं। साथ ही चीन ने बैठक को लेकर कई सवाल भी खड़े कर दिए हैं और दावा ये भी हो रहा है कि बैठक के बाद जो प्रस्ताव पास होता है वो दिल्ली बैठक में नहीं हो, क्योंकि इसमें यूक्रेन और रूस के बीच चल रही लड़ाई में रूस को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, जिसका विरोध चीन और रूस कर रहे हैं। चीन की ओर से अरुणाचल और पाकिस्तान की ओर से कश्मीर में हुई बैठक को लेकर विरोध जताया गया था, लेकिन इस विरोध को भारत ने खारिज कर दिया था। इस बीच भारत में जी ट्वेंटी को लेकर तैयारियां भी चल रही है। रविवार को लगातार दूसरे दिन पुलिस ने full dress रिहर्सल की। नौ दस सितंबर को दिल्ली में होने वाले इस बैठक में जमीन से लेकर हवा तक सख्त पहरादारी रहेगी। भारतीय वायुसेना हवाई क्षेत्र की सुरक्षा के लिए स्वदेशी सर्विलांस और मॉनिटरिंग एयरक्राफ्ट नेत्र तैनात करने की तैयारी कर रहा है। सेना के हेलीकॉप्टर एयर पेट्रोलिंग करेंगे। इनमें एनएसजी कमांडो रहेंगे। जहां विदेशी मेहमान ठहरेंगे वहां एंटी ड्रोन सिस्टम और बुलेट प्रूफ शीशे लगवाए गए हैं। दिल्ली में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित कैमरे भी तैनात कर दिए गए हैं। कोई भी संदिग्ध गतिविधि दिखने पर यह कैमरा तुरंत सुरक्षा अधिकारी को अलर्ट मैसेज भेज देंगे। वहीं IT expert की टीम समिट के दौरान सोशल मीडिया पोस्ट ट्रेंडर्स पर नजर रखेगी। DBlive की रिपोर्ट।